हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। Vim text editor series के इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम अपने vim text editor में ओपन फ़ाइल में कर्सर को कैसे मूव करते हैं। तो आपको सुनने में बड़ा अजीब सा लग रहा होगा कि कर्सर को मूव करने के लिए तो हम एरो कीज को ही यूज़ करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ vim text editor में कर्सर को मूव करने के लिए आप कीज को भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए जानते हैं वो कौन सी कीज हैं जिनको यूज़ करके हम कर्सर को लेफ़्ट, राइट, अप और डाउन मूव कर सकते हैं। Vim text editor में ओपन फ़ाइल में अगर आप कर्सर को मूव करवाना चाहते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो उसके लिए आपको कमांड मोड में होना चाहिए। और अगर आप अभी अभी फ़ाइल में कुछ टाइप करके हटे हैं तो ये ऑब्वियस सी बात है कि आप इंसर्ट मोड में होंगे, तो आप वहाँ से एस्केप की को प्रेस करें और कमांड मोड में आ जाएँ, क्योंकि कुछ भी हो, अगर आप कमांड मोड में नहीं हैं तो आप कर्सर को एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर पाएँगे। और अगर आप श्योर ना हो कि आप किस मोड में हैं तो आप एक या दो बार एस्केप की को प्रेस करें और अगर आपके सिस्टम में स्पीकर लगा होगा तो आपको बीप की आवाज़ सुनाई देगी और अगर आपको बीप की आवाज़ सुनाई दे जाए तो इसका मतलब आप कमांड मोड में आ गए हैं। तो चलिए जानते हैं वो कौन सी कीज हैं जिनको यूज़ करके हम कर्सर को मूव करवा सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। कीबोर्ड की वो चार कीज हैं H, J, K और L और इनमें से H हमारा लेफ़्ट मूव करवाने के लिए यूज़ होता है। इसी तरीके से J, अगर आप डाउन द लाइन कर्सर को लेके जाना चाहते हो तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे ही K की को यूज़ करके आप वन लाइन अप जा सकते हैं और L की को यूज़ करके आप वन स्पेस राइट जा सकते हैं। अगर आप अपना कीबोर्ड को ध्यान से देखें तो ये चारों कीज आपको इकट्ठी दिखेंगी मिडल रो में, और अगर आप H और L को प्रेस करेंगे तो आप लेफ़्ट और राइट मूव कर सकते हैं और J और K को अगर प्रेस करेंगे तो आप डाउन और अप मूव कर सकते हैं। तो चलिए अपने text editor के ऊपर जाके इनकी टेस्टिंग करते हैं। तो देखिए मैं अपने text editor के ऊपर आ गया और मैंने वही फ़ाइल ओपन की हुई है जो हमने लास्ट वीडियोस में जिसे हम यूज़ कर रहे थे। यहाँ पे अगर मैं कर्सर को मूव कर पा रहा हूँ तो उसका कारण ये है कि मैं कमांड मोड में हूँ। अभी मैं L की को प्रेस करके राइट मूव कर रहा हूँ। इसी तरीके से अगर मैं H की को प्रेस करूँगा तो लेफ़्ट मूव कर जाऊँगा। इसी तरीके से J की से हम डाउन और K की से हम अप मूव कर सकते हैं। देखिए, आप एक बात जरा सोचिए कि अगर हमारे पास एरो कीज हैं तो हम इन कीज को यूज़ क्यों करेंगे? तो हम इन कीज का यूज़ करके अप, डाउन और राइट और लेफ़्ट क्यों मूव करेंगे? तो देखिए, बेसिकली यूनिक्स टाइप सिस्टम्स में जो पुराने कीबोर्ड्स होते थे उनमें कुछ कीबोर्ड्स में एरो कीज नहीं होती थी, क्योंकि Vim vi editor का इम्प्रूव्ड वर्जन है और ड्राइव हुआ है vi editor से, तो इसलिए तो वहाँ पे इन कीज के यूज़ से आप एडिटर में अप, डाउन और राइट लेफ़्ट कर्सर को मूव कर सकते थे। तो इस वीडियो में हमने जाना कि हम vim text editor में बिना एरो कीज को यूज़ किए कर्सर को कैसे मूव कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.